तो Amazfit के तरफ से दोस्तों प्रीमियम सेगमेंट का एक स्मार्ट वॉच लॉन्च हुआ है जो कि है Amazfit Bip 5 Unity, जिसके अंदर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग मिलता है, बिल्ट इन Alexa का सपोर्ट दिया गया है और साथ ही साथ इसमें आपको Zepp OS 3.0 मिलता है, जिससे आपको बेटर कनेक्टिविटी एंड ज़्यादा पर्सनलाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा। और ये है स्मार्ट वॉच। वैसे फर्स्ट लुक तो आपने देख ही लिया। स्टार्ट करते हैं क्विक unboxing के साथ।
और कुछ इस तरीके से आपको ये स्मार्ट वॉच देखने को मिलता है। राइट साइड में भी कुछ इस तरीके से मेंशन किया गया है। एमआरपी इसकी सेवन ट्रिपल नाइन है, लेकिन मैं आपको आगे बताता हूँ इसका ओरिजिनल प्राइस। बाकी यहाँ पर से आप Zepp ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं ऐप स्टोर से या गूगल प्ले स्टोर से। और यहाँ पर से एक पुल टैब दिया गया है जिसको आप कुछ इस तरीके से ओपन करके पीछे की तरफ से आप निकाल सकते हैं पुल करके। और सबसे पहले तो आपको एक स्मार्ट वॉच देखने को मिलता है। हालांकि दो कलर्स में आपको देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आप बाय कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ पेपर वर्क्स है जिसमें आपको स्कैन करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इसके ऐप को डायरेक्टली यहाँ से स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर से एक चार्जिंग डॉक भी दिया गया है जो कि टाइप ए टू यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, मैग्नेट वाला। तो इसको आप चाहो तो कुछ इस प्रकार से अटैच कर सकते हैं जो स्मार्ट वॉच है उसके बैक में, और काफ़ी अच्छे से स्टर्डली ये फिट हो जाता है दोस्तों, बिल्कुल नहीं निकलेगा, जो कि आप देख सकते हैं। अब चलो इस डिवाइस को फर्स्ट टाइम बूट करते हैं। तो इस बटन को लॉन्ग प्रेस करके आप रखोगे तो यहाँ पर से एक वाइब्रेशन फीडबैक आपको मिलता है और उसके बाद यहाँ पर से Amazfit का लोगो आ जाता है। और ये Zepp OS से पावर्ड है दोस्तों। खैर यहाँ पर से आप अपने लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, इंग्लिश को हमने सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पर से डाउनलोड मोबाइल ऐप जो है तो डायरेक्टली आप चाहो तो गूगल प्ले स्टोर पे भी सर्च करके या फिर इसको डायरेक्टली क्यूआर कोड से स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपके पास आईओएस डिवाइस है तो अगेन आप चाहो तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके यहाँ पर से डायरेक्टली ऐप स्टोर पे जा करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ये आपके एप्पल डिवाइसेस में भी सपोर्ट करता है दोस्तों। तो unboxing तो आपने देख लिया। अब एक चीज मैं आपको इनिशियली बता देता हूँ कि मैंने इस स्मार्ट वॉच को पहना है तो मुझे बहुत ज़्यादा हल्का फील हो रहा है। रीज़न बहुत सिंपल है कि मैं बहुत सारे अलग अलग स्मार्ट वॉचेस ट्राई करते रहता हूँ, कोई भारी रहते हैं तो उस हिसाब से यार बहुत ज़्यादा लाइट वेट हो जा रहा है ये। अब चलो बात कर लेते हैं दोस्तों इसके बिल्ड एंड डिज़ाइन को लेकर के। तो यहाँ पर से आपको स्टेनलेस स्टील डिज़ाइन देखने को मिलता है। बिल्ड क्वालिटी डेफिनेटली काफ़ी अच्छी है और ये काफ़ी हल्का भी है, तो मेरे हिसाब से ये कलर तो फीमेल्स के लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा। हालांकि एक और कलर है वो भी आप देख सकते हैं। जहाँ तक रही बात दोस्तों डिस्प्ले की, तो यहाँ पर से मैं आपको ये वाला स्क्रीन दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं जो बेजल्स है वो आपको मिनिमल देखने को मिलते हैं, थोड़े से नीचे की तरफ से एवरेज हैं और 1.91 इंचेस का आपको स्क्रीन देखने को मिलता है। पूरी तरीके से टच अच्छा रिस्पॉन्ड करता है दोस्तों। और यहाँ पर से हल्का हल्का जो आपको यहाँ पर स्क्रीन मिलता है वो कर्व है, कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर से देख सकते हैं। ये मल्टी फंक्शनल बटन है, इसको क्लिक करके आप बैक ये सब भी जा सकते हैं और नेविगेट भी कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर से आपको माइक्रोफोन का सपोर्ट देखने को मिलता है, कॉलिंग करने के दौरान बहुत यूजफुल रहेगा। यहाँ पर से पीछे की तरफ से सारे सेंसर्स ये सब लगाए गए हैं और यहीं पर से आप चार्जिंग डॉक को भी यूज़ कर सकते हैं, जो ये वाला आपको देखने को मिलता है दोस्तों। सिंपली आपको यहाँ पर से कुछ इस तरीके से रखना है, ये कनेक्ट हो जाएगा। और इसका यहाँ पर से बिल्ड सही है, मतलब कभी भी आपका नहीं निकलेगा नहीं, थोड़ा सा कुछ इस तरीके से पुल करने से यह बाहर निकल जाता है। और यहाँ पर से दोस्तों आपको स्पीकर का पॉइंट्स देखने को मिलता है।
बाकी ये जो स्ट्रैप है ये भी अच्छे क्वालिटी का है। यहाँ पर से आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसको फ्लश किया गया है और अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे ओपन करके चेंज कर सकते हैं। जहाँ तक रही बात दोस्तों स्ट्रैप, तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, सिलिकॉन मटेरियल का यूज़ किया गया है और यहाँ पर से बकल डिज़ाइन दिया गया है। लेकिन इसमें अच्छी बात यह है ना, लेट सपोज अगर आप इसे पहनते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप इसे यहाँ पर से इंसर्ट करेंगे, यहाँ पर से बकल लगाओगे और यहाँ पर से लॉक करने के बाद ये वाला जो पार्ट है इसको आप यहाँ पर से स्लाइड कर सकते हैं। तो काफ़ी लोग ना रात के समय में भी, सोने के समय में वॉच पहनते हैं, तो I don't think कि यहाँ पर आपका कभी भी फंसेगा ये चीज़। ये काफ़ी सही चीज़ है, मतलब प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाना चाह रहा था तो इसी वजह से मैं इसको पहन करके आपको दिखाया। बाकी लुक्स कैसी लग रही है वो यहाँ पर से आप क्लियरली देख सकते हैं। और यहाँ पर से रेस टू वेक ये सब के जो features रहते हैं डेफिनेटली यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे। सिंपली आप कुछ इस तरीके से रेस करो तो आपको यहाँ पर से वॉच में जो भी टाइम ये सब वो, वो दिख जाता है। तो ये काफ़ी सही लगता है दोस्तों। कुछ इस तरीके से आप इसे चाहो तो राइट में भी पहन सकते हो और चाहो तो कस्टमाइज भी कर सकते हैं, मतलब इसके ऐप में ये फंक्शनैलिटी दी गई है। चलो यहाँ पर से कुछ features की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर से दोस्तों ऊपर से आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर से बैटरी परसेंटेज, टाइम और बाकी डी एन डी ये सब, टॉर्च ये सब, लाइट जो होते हैं वो सब देखने को मिलेंगे। और सेटिंग में भी आप यहीं पर से क्लिक करके जा सकते हैं। वॉच फेसेस ये सबको आप चाहो तो चेंज कर सकते हैं, ब्लूटूथ को ऑन ऑफ कर सकते हैं, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आपको मिलता है तो वाइब्रेट करता है जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है उसको आप बंद ये सब करना चाहते हैं आपको ये दिख जाएगा। तो यहाँ पर से हम बैक चलते हैं, फिर से आप स्क्रॉल करोगे दोस्तों तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं ब्राइटनेस ये सबको आप ट्विक कर सकते हैं और बाकी के ऑप्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। चलो इस तरफ से आप स्लाइड करो या फिर इस तरफ से स्लाइड करो, यही सारे चीज़ आपको दोबारा से देखने को मिलते हैं। तो स्टार्टिंग विथ यहाँ पर से आप देखोगे तो स्टेप काउंट्स ये सब आपको दिख जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर से आपके हार्ट रेट का जो मॉनिटर किया हुआ डेटा है वो आपको दिख जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर से जो टेम्परेचर है पूरे डिटेल्स के साथ यहाँ पर से निकल के आता है दोस्तों। यहाँ पर से जो पी ए आई है उसके डिटेल्स निकल के आते हैं। यहाँ पर से जितने स्पोर्ट्स मोड है वो आपको दिख जाते हैं और मोर में क्लिक करके चेक कर सकते हैं। 120 स्पोर्ट्स मोड आपको देखने को मिलते हैं, उससे भी ज़्यादा। तो टोटल जो छः आपको टॉप वाले रहते हैं लाइक रनिंग और बाकी के वॉकिंग ये सब रहते हैं, तो वो ऑटो डिटेक्ट करके आपका रीडिंग लेना स्टार्ट कर देता है। तो ये सारे features भी आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर से और एक बार आप स्लाइड करोगे तो अमेजॉन एलेक्सा का भी सपोर्ट आपको दिया गया, तो वो सारे डिटेल्स आप देख सकते हैं। तो यही वाले डिटेल्स इस तरफ से भी स्लाइड करके आपको दिखता है और नीचे से आप स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर से नोटिफिकेशन दिख जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर से कभी भी कोई मैसेज आएगा तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं। और यहाँ पर से दोस्तों रिप्लाई का भी एक ऑप्शन आता है, तो इस पर आप डायरेक्टली क्लिक करके जो कुछ क्विक्स आपको रिप्लाई देखने को मिलते हैं वो सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं। तो लेट सपोज यहाँ पर से आप कोई मीटिंग में है तो यहाँ पर आप डायरेक्टली क्लिक करोगे तो ये मैसेज चला जाएगा सामने वालों को। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्विक रिप्लाईज यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। और सारे ऐप के सेटिंग्स है वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। तो बेसिक फंक्शनैलिटी मैंने आपको बता दिया इस वॉच का। अब यहाँ पर से एक और डिटेल्स मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर से जितने भी ऐप्स के सपोर्ट मिलते हैं सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। एक और ऑप्शन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, लाइक आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर से मैंने क्लिक किया, रिसेंट ये सब भी आप चाहो तो देख सकते हैं। मैं 198 पे कॉल करके आपको दिखाता हूँ और सुनाता हूँ। तो आप डायरेक्टली इस वॉच के माध्यम से कॉल प्लेस कर सकते हैं और आपके फ़ोन के थ्रू वो कॉल प्लेस हो जाता है और आप चाहो तो बात भी कर सकते हैं।
मैंने माइक्रोफोन का भी टेस्ट किया था, उसकी क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है और स्पीकर भी काफ़ी हद तक आपको ना अच्छे से सुनाई दे देता है। तो स्मार्ट वॉच का काम ही यही होता है कि आपको ना सारे जो नोटिफिकेशन है वो आपको स्क्रीन में दिखा दे, तो क्विक रिप्लाईज ये सब के ऑप्शन मिलते हैं, आप कॉल उठा सकते हैं, कॉल कर भी सकते हैं। तो ये सब सारे फीचर ना यहाँ पर आपको अच्छे दिए जा रहे हैं। एंड अगर आप मुझसे पूछते हैं बैटरी बैकअप, तो भाई ये भी आपको इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। अब इसके ऐप के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो ये जो ऐप है दोस्तों, इसमें सारे डेटा यहाँ पर आपको फ्लैश करते हुए देखने को मिलेंगे। प्रोफाइल वाले ऑप्शन में आप जा करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जो भी वॉच फेसेस है वो आपको दिख जाते हैं। यहाँ पर से आप अपने वॉच का पूरा डेटा को यहाँ पर से चेक कर सकते हैं। वॉच फेसेस को अगर आपको अपडेट करना है या चेंज करना है वो यहाँ पर आपको दिख जाता है। माइंड में क्लिक करके लेट सपोज अगर आपको ये पसंद आता है, डायरेक्टली आप क्लिक करके यहाँ पर से सिंक कर सकते हैं और ये पूरा डेटा जो यहाँ पर है वो डायरेक्टली आपको यहाँ पर से वॉच में दिखेगा। तो जो भी आपको अच्छा लगता है आप यूज कर सकते हैं। और कुछ कुछ वॉच फेसेस को आप चाहो तो कस्टमाइज भी कर सकते हैं दोस्तों। इनफैक्ट यहाँ पर से आपको ना बहुत सारे ऐप के सेटिंग्स मिलते हैं, अमेजॉन एलेक्सा और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, वो सारे चीज़ों को भी आप चाहो तो चेक कर सकते हैं दोस्तों। और वॉच के सेटिंग के अंदर भी आप जा करके जो ब्राइटनेस ये सब है वो सब चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर से जो ऐप स्टोर आपको दिया गया है उसमें भी बहुत सारे ऑप्शन है, गेम्स ये सबको भी आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर से दोस्तों नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, तो आप चाहो तो इंडिविजुअल ऐप के नोटिफिकेशन अपने जो स्मार्ट वॉच है उसके ऊपर ले सकते हैं। तो मैंने व्हाट्सअप को ऑन करके रखा है, तो जब भी मुझे व्हाट्सअप में कोई मैसेज आता है डायरेक्टली वॉच में ये दिख जाता है। तो मैंने Amazfit Bip 5 Unity के बारे में आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। वैसे ये दो कलर्स में आपको मिलता है, अमेजॉन से आप जा करके बाय कर सकते हैं सिक्स ट्रिपल नाइन की कीमत में। तो अगर आपको इसके features अच्छे लगे होंगे तो डेफिनेटली देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और बाकी इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.